पंजाब की भगवंत मान सरकार ने सुमवार को अपना पहला बजट पेश किया पंजाब के वित्वंत्री हरपाल सिंग चीमा ने विधान सभा में वित्वर्ष 2022-23 के लिए राजी का बजट पेश किया इस दोरान चीमा ने पंजाब विधान सभा में घोशना की कि एक जुलाई से मुफ्त बिजली का वादा पूरा किया जाएगा चीमा ने कहा कि एक जुलाई से हर महीने 300 युनिट मुफ्त बिजली देने के लिए बजट में प्रापधान किया गया है इस साल बिजली सबसीडी पर 6947 करोट रुपे खर्च होंगे इस साल मार्च में आम आदमी पार्टी के सत्ता में आने के बाद भगवंत मान सरकार का पहला बजट पेश करते हुए चीमा ने कहा कि एक जुलाई से राज्य के प्रत्येग घर में हर महीने 300 युनिट मुफ्त बिजली देने के लिए बजटी प्राफधान किये गए हैं चीमा ने ये भी कहा कि आप सरकार सुशासन का एक मॉडल स्थापित करेगी उन्होंने कहा कि हमारी सरकार भरष्टाचार को बरदाश्ट नहीं करेगी हमारी पार्टी का जर्म भरष्टाचार विरोधी आंदोलन से शुरू हुआ है चीमा ने बजट भार्षन से पहले कहा कि बंजाब सरकार का मुख्यों देश ब्रष्टाचार मुक्त शासन प्रदान करना है और राज्य के लोगों पर एक-एक पैसा खर्च किया जाएगा वितमंत्री ने कहा है कि सरकारी पोटल और ई-मेल के माथ्यम से 20,384 सुझाव मिलने के बाद बजट तयार किया गया है और इसमें स्वास्त और शिक्षा सहित अलग-अलग शेत्रों पर खास तोर से ध्यान दिया गया है चीमा ने कागज रहिद बजट को पढ़ते हुए कहा कि पहले साल में हमारा ध्यान तीन मुख्य बातों पर होगा बिगरती राजकोशिय सेहत को ठीक करना, सावजनिक धन का प्रभावी उप्योग सुनिश्चित करके सुषासन के वादों को पूरा करना और स्वास्ति तथा शिक्षा पर ध्यान केंद्रित करना पंजाब के मुख्य मंतरी भगवत्मान ने अपने पहले बजट में पैसे की तमाम कमी के बावजूद शिक्षा के बजट में बढ़होतरी की है जबकि तकनीकी शिक्षा बजट में 48 और मेडिकल शिक्षा बजट में 57 प्रतिशत का इजाफा किया गया है पंजाब सरकार के शिक्षा बजट में सरकारी स्कूल बिल्डिंग के हाल सुधार ने सभी स्कूलों की बॉंडरी वॉल बनवाने का एलान किया गया इसके अलावा शिक्षिकों की देश विदेश में विश्विस्तरीय ट्रेनिंग साफ सफाई की विवस्ता, डिजिटल क्लासरूम बच्चों को नौकरी बांगने वाला नहीं बलकि नौकरी देने वाला बनाने की शिक्षा योजना की घोशना की गई है राच्च सरकार के करमचारियों के वेतन और पेंशन के भुगतान पर 60,440 करोड रुपे खर्च किये जाएंगी मान सरकार ने समाजिक सुरक्षा पेंशन का भी ध्यान रखा इसके अलावा पंजाब सभी जिलों में साइबर अपराद नियंतरन कख्ष खोलने पर 30 करोड रुपे खर्च करेगी पंजाब सरकार ने पराली जलाने पर रोख लगाने के लिए 200 करोड रुपे का प्रापधान किया है पंजाब के वित्त मंत्री हरपाल चीवा ने दावा किया है कि मान सरकार ने ये बजट आम लोगों की सलाह पर ही तयार किया है देश दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जाने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉग इन कर सकते हैं देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रही है जन्भावना टाइम्स नमस्कार